नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको rakshabandhan ki kahani सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान श्री कृष्ण की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। एक गांव में मालती नाम की लड़की अपने माता-पिता के साथ रहती थी। वह अभी छह सात साल की थी, लेकिन उसके कोई भाई नहीं था। मालती की माँ भगवान श्री कृष्ण की पूजा किया करती थी। एक बार rakshabandhan का त्योहार आने वाला था। राखी वाला राखियां बेचने गांव में आता है। सब लोग राखियां देखते हैं। मालती की सहेलियां भी राखी लेती हैं। मालती का भी राखी खरीदने का मन करता है तो वह राखी वाले से राखी दिखाने को कहती है। इस पर उसकी सहेलियां कहती हैं, मालती तेरे तो कोई भाई ही नहीं है, तू किसके लिए राखी खरीद रही है? तू किसके राखी बांधेगी? तू क्यों राखी ले रही है? तुझे राखी की क्या जरूरत? मालती को ये सुनकर बहुत बुरा लगता है और वह रोने लगती है। और मालती अपनी माँ के पास जाती है और वहां रोने लगती है। तो मालती की माँ पूछती है, मालती क्या हुआ? तब मालती कहती है, माँ मैं किसके राखी बांधूं? मेरे तो कोई भाई नहीं है। मेरी सब सहेलियां अपने अपने भाई के राखी बांधती हैं और सब मेरा मजाक बनाती हैं कि इसके कोई भाई नहीं है। तब मालती की माँ मालती को बताती है कि बेटी रो नहीं, तुम्हारे भाई भगवान श्री कृष्ण हैं, तुम उन्हीं के राखी बांधा करो। मालती कहती है, सच माँ? माँ कहती है, हाँ बेटा। फिर मालती खुश हो जाती है और वह एक सुंदर सी राखी खरीदती है और भगवान श्री कृष्ण को राखी बांधती है। तब वह भगवान कृष्ण को अपना भाई मानने लगती है। अब हर साल खुशी से मालती राखी खरीदती और भगवान कृष्ण को राखी बांधती। धीरे धीरे समय बीतता है और मालती विवाह योग्य हो जाती है। वह नियमित रूप से अब भी भगवान श्री कृष्ण की पूजा करती तथा rakshabandhan पर राखी बांधती। मालती के माता-पिता मालती का विवाह एक संपन्न परिवार में कर देते हैं। मालती ससुराल में पहुंच जाती है। उसके ससुराल में सास ससुर, जेठ जेठानियां, ननद नंदोई सब थे। मालती सबसे छोटी थी। मालती ससुराल में भी भगवान कृष्ण की पूजा किया करती थी।
सबसे छोटी होने के कारण घर का ज्यादातर काम मालती ही करती थी। वह सबसे मिलकर रहती, सास ससुर की सेवा करती। इसी तरह समय बीतता है और सावन का महीना आ जाता है। सब बहुएं rakshabandhan पर अपने मायके जाने की तैयारी शुरू कर देती हैं, लेकिन मालती चुप रहती है, क्योंकि वह जानती थी उसके तो कोई भाई नहीं है, तो उसे कौन लेने आएगा। अब rakshabandhan का त्योहार आता है तो मालती की जेठानियां सुबह जल्दी उठकर काम खत्म करती हैं और मायके जाने को तैयार होती हैं। मालती चुपचाप अपना काम करती रहती है। तब उसकी जेठानी उसे चिढ़ाती हैं, मालती तेरे तो कोई भाई नहीं है, तो तुझे कौन लेने आएगा, तू अपने मायके कैसे जाएगी। जेठानी की बातें सुनकर मालती को बहुत बुरा लगता है। वह भगवान श्री कृष्ण के राखी बांधती है और बहुत रोती है। तभी एक आदमी मालती की ससुराल आता है। वो मालती के ससुर से कहता है, मैं मालती के दूर का भाई हूँ और rakshabandhan पर मालती को लेने आया हूँ। लेकिन उसकी सास कहती है, मालती के तो कोई भाई नहीं है और अगर तुम उसके भाई हो तो इतने दिनों तक कहाँ थे। तब वह कहता है कि मैं मालती के दूर का भाई हूँ और व्यापार करने परदेश गया था, अभी लौटा तो सोचा अपनी बहन को rakshabandhan पर घर ले आऊं। मालती को भी बहुत आश्चर्य होता है, लेकिन वह आदमी सबको यकीन दिला देता है वह मालती का भाई है, तो मालती के घर वाले मालती को उसके साथ भेज देते हैं। मालती उसके साथ घर जाती है। वहां उसकी भाभी उसका खूब स्वागत करती है। फिर मालती अपने भाई को राखी बांधती है और ननंद भाभी मिलकर खूब बातें करती हैं। मालती बहुत खुश थी। इधर मालती की जेठानियां घर आकर उसके पति से कहती हैं, ये कौन सा भाई है, अब तक कहाँ था और अचानक कैसे आ गया। मालती का पति भी सोच में पड़ गया। फिर दो दिन बाद मालती का पति उसे लेने गया तो वहां बहुत बड़ा महल था। वहां सबने उसकी खूब खातिरदारी की, उसे भी बहुत अच्छा लगा। फिर भाई भाभी ने खूब सारा धन और उपहार देकर मालती को विदा किया। रास्ते में आकर मालती के पति ने कहा, मेरा कुर्ता तुम्हारे घर रह गया है, मैं उसे लेकर आता हूँ। तो मालती ने कहा कि इतनी दूर निकल आए हैं, रहने दो, दूसरा ले लेना। लेकिन उसका पति नहीं माना और वापस महल की तरफ चल दिया। जब वह वहां पहुंचा तो देखा कि उसका कुर्ता एक पेड़ पे टंगा है और महल गायब है। वह गुस्से से मालती के पास आता है और मालती को डांटता है, कहता है, कहाँ है तेरा भाई? वहां न महल है न तेरा भाई, बता कौन है वो? तभी भगवान श्री कृष्ण प्रकट होते हैं और वो कहते हैं, मैं हूँ मालती का भाई, ये बचपन से मुझे ही राखी बांधती है, इसलिए मैं इसे रक्षाबंधन पर अपने घर लाया था। तब मालती और उसका पति भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम करते हैं और मालती का पति भगवान कृष्ण से माफी मांगता है। भगवान कृष्ण उन्हें क्षमा कर देते हैं और दोनों को आशीर्वाद देकर वहां से अंतर्ध्यान हो जाते हैं। फिर मालती और उसका पति खुशी खुशी घर वापस आ जाते हैं। मालती की जेठानियां इतना सारा धन देकर आश्चर्य में पड़ जाती हैं। जय हो भगवान श्री कृष्ण की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।